Hello friends, welcome back to my channel Legal Help in Hindi. Friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गुवाहाटी हाई कोर्ट के एक लेटेस्ट जजमेंट के बारे में। दोस्तों, आए दिन हम नाबालिग बच्चों के साथ होने वाले यौन अपराध के बारे में सुनते रहते हैं। तो इस तरह के जब अपराध होते हैं तो उनके जो केस फाइल किए जाते हैं वो उनके माँ-बाप के द्वारा ही किए जाते हैं। तो जब इस तरह से नाबालिग बच्चों के साथ कोई यौन अपराध होता है तो उसकी शिकायत भी उनके माता-पिता के द्वारा ही की जाती है। तो क्या इस तरह के केसों में समझौता उनके माता-पिता के द्वारा किया जा सकता है? क्या इस तरह की इजाज़त दी जा सकती है? चलिए जानते हैं आज के इस वीडियो में। वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो गुवाहाटी हाई कोर्ट ने बहुत ही साफ शब्दों में ये कहा है कि नाबालिग बच्चे के साथ जो यौन उत्पीड़न किया जाता है या फिर करने की कोशिश की जाती है, ऐसे अपराधों को इसलिए रद्द नहीं किया जाएगा क्योंकि इन अपराधों में पीड़िता यानी कि नाबालिग बच्चे के माता-पिता ने समझौता कर लिया है। इस केस में आरोपी पर पॉक्सो एक्ट के तहत सेक्शन 354 ए क्लॉज 2 और आईपीसी 307 के तहत मामले को दर्ज किया गया था, क्योंकि मामला ये था कि पीड़ित के पिता ने पुलिस को ये इन्फॉर्मेशन दी थी कि जब उनकी नाबालिग बेटी घर लौट रही थी तो आरोपी उसे खींचकर किसी सुनसान जगह पर ले गया और उसके साथ दुष्कर्म करने के बाद उस बच्चे की हत्या करने की कोशिश की थी। पिता के द्वारा शिकायत को दर्ज करने के बाद आरोपी को गिरफ्तार किया गया और उसे जमानत पर रिहा भी कर दिया गया। पुलिस ने उसके खिलाफ चार्जशीट भी कोर्ट में दायर कर दी। मुकदमे के पेंडेंसी के दौरान दोनों ही पार्टियों के बीच में समझौता हो गया और आरोपी ने समझौते के आधार पर आपराधिक कार्रवाई को तुरंत ही रद्द करने की हाई कोर्ट में गुहार लगाई। सरकारी वकील का कहना था कि ये बहुत ही घिनौना अपराध है और इस तरह के अपराधों में समझौता नहीं किया जा सकता और ना ही आरोपी को रिहा किया जा सकता है। मामले को सुनने के बाद कोर्ट ने कहा कि कोर्ट सीआरपीसी के सेक्शन 320 में अपनी पावर्स को इस्तेमाल करके उस मामले को कंपाउंड बना सकती है और सीआरपीसी के सेक्शन 482 में अपनी पावर्स को यूज़ करके आपराधिक कार्रवाई को रद्द भी कर सकती है। लेकिन यहाँ पर मामला एक नाबालिग बच्चे का है जिसके खिलाफ एक घिनौना अपराध हुआ है। ऐसे में कोर्ट आपराधिक कार्रवाई को आरोपी के पीड़ित परिवार के साथ समझौते को लेकर रद्द नहीं कर सकती। इसलिए कोर्ट ने कहा कि किसी भी बच्चे के साथ जब कोई यौन अपराध होता है तो ऐसे मामलों में पीड़िता के माता-पिता आरोपी के साथ किसी तरह का समझौता नहीं कर सकते। और इसी के साथ हाई कोर्ट ने ट्रायल कोर्ट को मुकदमे को आगे बढ़ाने के निर्देश भी दे दिए। तो होप फ्रेंड कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो इन्फॉर्मेशन अच्छा लगा है, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी है तो आप इस वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।